GS का जो बेसिक की जो शुरुआत होती है वो सबसे पहले एनसीईआरटी की बुक से होती है। सबसे पहले एनसीईआरटी उठाओ। अब बोलेंगे सर एनसीईआरटी की बुक कौन सी क्लास से उठानी है? एनसीईआरटी हमें उठानी है आठवीं क्लास से, आठवीं क्लास, नौवीं क्लास और दसवीं क्लास तक। कौन कौन से सब्जेक्ट की? एसएस, सोशल साइंस और साइंस और मैथमेटिक्स। अब बोलोगे सर ये क्या देगा? यहाँ की जो एसएस है तुम्हें ज्योग्राफी, पॉलिटी, हिस्ट्री के या हमारा बायो जैव विविधता इकोलॉजी है, यहाँ का सारा का सारा पंद्रह से बीस नंबर तक का कवर करेगी ये सारी चीज़ें। तीन क्लास का साइंस जो दस से पंद्रह क्वेश्चन आते हैं वो कवर होते हैं किसी ना किसी एग्जाम में। मैथमेटिक्स जो हम पढ़ते हैं, चाहे तुम cgl में करो, cpo में करो, किसी में भी मैथमेटिक्स पढ़ते हो, दसवीं क्लास से बाहर कोई नहीं आता। हाँ, cgl में हो सकता है कि कुछ एडवांस लेवल पूछा जाए, बट मैथ वही है जो हम दसवीं क्लास तक पढ़ते हैं। हाँ, यूपीएससी का अलग होता है कि GS का लेवल जो होता है उसको एलिबरेट करके चीज़ों को पूछता है, एक्सप्लोर करनी पड़ती हैं चीज़ें, बट हम जो GS पढ़ सकते हैं, घटना चक्र की ऑब्जेक्टिव बुक आती है, पहले एनसीईआरटी को रगड़ो प्रॉपर तरीके से, आठवीं से दसवीं तक का एनसीईआरटी हाथ से नोट्स बनाओ खुद के, एक एक चीज़ जोड़ के, कि जैसे हमने पहला चैप्टर पढ़ लिया कोई भी चैप्टर केमिकल बॉन्डिंग, या हमने कोई भी न्यूटन के लॉ पढ़ लिए, तो उसमें से प्रॉपर तरीके से नोट्स बनाओ, इस चैप्टर की शुरुआत कहाँ से होती है, इसमें कौन-कौन सी अच्छी बातें हैं जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ सकता है। हमेशा स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन पढ़ने की कोशिश करें, क्योंकि जब स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन पढ़ने की कोशिश करेंगे लाइक C D S F CAT में पूछे जाते हैं, तो जो वन लाइनर जी के कहीं पर भी आएगी तो आराम से क्लिक कर लोगे। उसके बाद घटना चक्कर की बुक आती है ऑब्जेक्टिव की, या लुसेंट तो सबके पास होती है, लुसेंट लगाओ। घटना चक्कर में ऑब्जेक्टिव प्रैक्टिस होती है प्रीवियस ईयर के, जितने भी ssc के या पीसीएस के या cpo के, सीडीएस के, एनडीए के जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनका एक्सप्लेनेशन होती है। वहां से फिर हमें अपनी तैयारी का पता चलेगा कि हमने जो पढ़ा है अब तक एनसीईआरटी में उसको हमें कित, उस वो चीज़ें हमारे कितनी याद हैं। तो वहाँ से GS की धीरे धीरे पकड़ बनेगी। फिर धीरे धीरे कोई भी अच्छी अच्छी बुक जो रेफरेंस बुक है, लक्ष्मीकांत, परीक्षा वाणी, घटना, अच्छी अच्छी जो बुक्स हैं, रेफरेंस बुक महेश बर्नवाल की हिस्ट्री या किसी और सब्जेक्ट की हिस्ट्री, वहाँ से फिर उस पढ़ाई शुरू करो। आफ्टर then आप पाओगे कि दो से तीन महीने में आपकी GS में बहुत अच्छा स्कोर होगा। और अब cgl में भी ऐसा नहीं कि पहले cgl में क्या होता था, GS को इग्नोर कर देते थे, बट आजकल काम नहीं चलता GS को इग्नोर करके।
ठीक है। और जो अब अच्छे हरियाणा सिविल सर्विस का पेपर हुआ था, आपने उसमें देख भी लिया होगा, स्टेटमेंट क्वेश्चन वाले थे और एलिमिनेशन था, एलिमिनेट करके आंसर देने थे। वो एक थोड़ा सा मेथड भी अपना ले अपने जीवन में कि हमें क्वेश्चन को पहले लैंग्वेज को देखना है, आफ्टर देन उसके चारों पांच ऑप्शन देखने हैं, फिर ऑप्शनों में से चार चार में से दो दो ऑप्शन रख दो, उस तरीके की प्रैक्टिस करो। आफ्टर देन आप पाओगे कि आपकी जीएस बहुत स्ट्रांग होगी, ठीक है। किसी बच्चे को अब भी जीएस में डाउट है कि सर जीएस की कोई भी बुक लेनी हो, कोई भी कुछ लेना हो, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। हमारा जीएस स्पेशल बैच आप डाउनलोड करके study Mantra education, study Mantra education का ऐप डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। कोई भी एग्जाम किसी भी वो हो, तो जैसे हम सीटी को लेकर, सीटी को लेकर बहुत जल्दी एक दो दिन में डिसीजन लेकर ट्विटर अभियान छेड़ेंगे, सीटी के लिए दबाव बनाएंगे गवर्नमेंट पर। जो बच्चा साथ देना चाहता है कमेंट सेक्शन में यस कर दे, लेकिन कोई भी टुच्चा आदमी किसी हरकत में ये मत बोले कि कोर्स बेचने के आ जाते हैं, कोर्स बेचने के लिए ट्विटर अभियान छेड़ रहे हैं, क्योंकि दोनों मानसिकता के लोग होते हैं। हमने कुछ नहीं किया बच्चों के लिए तो बोल देंगे, क्योंकि हम भी चुप रहने की आदत इसलिए डाले हुए हैं क्योंकि इतनी गंदी सोच है उनकी, वो शायद अपने माँ बाप को भी गंदा सोचते होंगे जब वो टीचरों के बारे में इतनी गंदगी बातें सोचते हैं, माँ बहन की गाली दे देते हैं टीचरों को। देखा था मैंने किसी टीचर के नीचे। तो ज़्यादा ज्ञान फैलने की ज़रूरत नहीं है, जो बच्चा हमारा साथ देगा वो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोले। एक दो दिन में ही डेट डिसाइड करके सीटी का अभियान छेड़ेंगे कि नवंबर ना हो कि सितंबर में लिया जाए, तो कौन-कौन बच्चे इस बात के एग्री हैं वो भी कमेंट सेक्शन में डालें, और किसी बच्चे को कोई भी चीज़ डाउट हो तो वो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकता है। चलो, लव यू सभी को, बेस्ट ऑफ लक।